हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है लायंस वर्सेस वेस्टर्न प्रोविंस के बीच एंड ये मुकाबला खेला जाएगा at the Wanderers at Johannesburg. एक बहुत ही अच्छा मुकाबला आपको देखने को मिलना चाहिए एंड इंश्योर कि आप लाइक बटन हिट करें प्रीव्यू देखने से पहले। ये प्रीव्यू में हम कवर करेंगे पिच रिपोर्ट, वेदर रिपोर्ट, जो भी स्क्वाड न्यूज़ है हमारे पास अवेलेबल एंड उसके बाद fantasy team. So stay tuned, video start से एंड तक देखिए ताकि आपको पूरा बेनिफिट मिल पाए। इस गेम का win prediction, I think Lions should be favourites to win this one. 60% mini GLs and 40% small leagues जैसा हमारा स्टैंडर्ड गेम होता है वैसे ही खेलेंगे, with about 40 to 50% of regular investment small leagues on MyMaster11 and mini GLs on Dream11, MyFab11 apps के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जरूर जुड़ेगा। एंड टेलीग्राम एंड Twitter पे हमारे साथ जुड़ना मत भूलिएगा, जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वहीं पे मिलेगा। And like always remember to like, comment and अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो ज़रूर शेयर करेगा। And remember to hit the bell icon ताकि जो भी हम आगे वीडियोस अपलोड करें उनके आपको नोटिफिकेशंस आते रहें। तो चलते हैं आज के वेदर रिपोर्ट के पहले स्क्वाड न्यूज़ की तरफ। स्क्वाड न्यूज़ अगर हम देखें तो यहाँ पे एक टीम की स्क्वाड यहाँ पे आ चुकी है एंड एक जो बिग इंक्लूजन आपको यहाँ पे दिख रहा है वो ये है कि जॉर्ज लिंडा अब वापस आ चुके हैं सीपीएल से एंड खेलेंगे। बाकी का जो स्क्वाड है प्रीटी सिमिलर है to the last game, but obviously क्योंकि एक बहुत ही बड़े खिलाड़ी है उनको कंसिडरेशन में आपको रखना पड़ेगा। लायंस के साइड की टीम अब तक नहीं आई है, no squad information till now, तो हम अज्यूम करके चलेंगे कि जो लास्ट गेम में लायंस की स्क्वाड उतरी थी वैसा ही कुछ स्क्वाड हमें देखने को मिलेगा एंड वही हिसाब से बनाएंगे आज की टीम। तो वेदर रिपोर्ट की बात करें, सनी वेदर एक पूरा गेम हमें यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए, यही है होप, बट कुछ कह नहीं सकते आजकल क्रिकेट के पीछे बारिश हमें देखने को मिली है at various venues and various games जहाँ पे बारिश एक्सपेक्टेड नहीं थी, तो देखते हैं कैसा जाता है ये मुकाबला। पिच रिपोर्ट हमने यहाँ पे देखी थी लास्ट गेम, जो लास्ट गेम हुई थी बिटवीन साउथ अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया, अगर आपको मुकाबला याद है हाई स्कोरिंग था बट स्टार्टिंग में टफ था। साउथ अफ्रीका एक पॉइंट पे 106 पे 4 थी एंड वहां से उन्होंने रन्स बनाए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये पिच जो है स्टार्टिंग में आसान नहीं है बट बाद में अच्छी हो जाती है टू बैट ऑन, तो वही हिसाब से हम एक्सपेक्ट करेंगे एंड टीम वही हिसाब से बनाएंगे। एंड पिच थोड़ा सा टर्न भी लेता है, हमने दोनों इनिंग्स में देखा जैम्पा ने एंड में आके विकेट्स लिए एंड केशव महाराज ने भी आके विकेट्स लिए फॉर साउथ अफ्रीका, तो वैसा ही कुछ हम एक्सपेक्ट करेंगे यहाँ पे एंड वही हिसाब से अब बनाएंगे हमारी आज की फैंटेसी टीम। तो स्टार्ट करेंगे यहाँ से कीपिंग सेक्शन से। काइल वेरेना बहुत ही अच्छा नॉक खेल के हैं लास्ट गेम से, ऑब्वियसली इन्हें नहीं छोड़ सकते हो। एंड रायन रिकल्टन भी एक अच्छे खिलाड़ी है, एमआई के लिए खेल चुके हैं in the South Africa T20, तो ऑब्वियसली एक बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, ओपन करेंगे। ये ऐसे टाइप के प्लेयर है कि अपफ्रंट थोड़ा मूवमेंट होता है तो सस्पेक्ट हो सकते हैं एंड वो हिसाब से जीएल में एक रिस्क बन सकते हैं। स्मॉल लीग्स में फिर भी मैंने प्रेफर करूंगा, इस कीपिंग से भी आपको वैल्यू देंगे। फिर बात करें बैटिंग सेक्शन पे, यहाँ पे यहाँ पे दो अच्छे ऑप्शन मुझे लग रहे हैं। एक है जुबैर हमजा, मैंने लास्ट गेम में भी इनके बारे में बात की थी, काफ़ी स्टेबल प्लेयर हैं। ऑब्वियसली लास्ट गेम में जल्दी आउट हो गए थे, बट यहाँ पे एज मिडिल ऑर्डर में आएंगे तो मे बी इनका चांस यहाँ पे बेहतर हो जाता है। एंड जॉनथन बर्ट ये पाँच से छः ओवर ऑफ स्पिन भी करके दे सकते हैं आपको, तो वो हिसाब से एक अच्छी पिक है। एवन जोन्स को हमने इन डिटेल डिस्कस किया था लास्ट टाइम, बट उनको स्क्वाड में जगह नहीं मिली थी। अगर स्क्वाड में जगह मिलती है एंड प्लेइंग इलेवन में खेलते हैं तो मेरे लिए एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक बन जाते हैं वो भी। ऑलराउंडर्स की बात करें तो ये होगा सबसे क्रूशियल सेक्शन आपका इस मुकाबले में, Wiaan Mulder and Bjorn Fortuin. I think ये दोनों सबसे क्रूशियल प्लेयर्स है लायंस के लिए भी और हमारे फैंटेसी इलेवन के लिए भी। उसके अलावा जॉर्ज लिंडा जैसे मैंने कहा वापस आ रहे हैं, सेकंड बॉलिंग करेंगे तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस भी बन जाते हैं। पॉटगीटर ने लास्ट गेम में ठीक ठाक बैटिंग की थी, बॉलिंग से इन्हें अपॉर्चुनिटी नहीं मिली थी। काइल सिमंस का एक ठीक ठाक स्पेल था एंड लेफ्ट आर्म स्पिनर है, सेकंड बॉलिंग में वापस बहुत इफेक्टिव हो सकते हैं। अभी के लिए इन्हें लेके चल रहा हूँ। एम्पोंगवाना I think ये फर्स्ट बॉलिंग में इफेक्टिव हो सकते हैं, प्लस इन्होंने थोड़ी बिग हिटिंग भी की थी लास्ट गेम में आके गेम फिनिश किया था, तो फर्स्ट बॉलिंग में इन्हें कंसिडर करूंगा। टॉनी डिजॉर्जी ने लास्ट गेम में बॉलिंग नहीं की थी तो वो एक चीज उनकी अगेंस्ट जाती है, प्लस क्योंकि यहाँ पे पिच पे स्टार्ट करना टफ है तो वो हिसाब से वो चीज भी उनकी अगेंस्ट जाती है ये ओपनिंग बैटर है। बॉलर्स की बात करें तो नांद्रे बर्गर यहाँ पे एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस है। डुआन ओलिवियर अगर खेलते हैं तो आप बिल्कुल इन्हें कंसिडर करिएगा। शेफो मोरेकी को मैं लेके जा रहा हूँ, लास्ट गेम में काफी इंप्रेसिव लगे थे, इवन तो बहुत छोटा स्कोर था एट्टी का, वहां पे भी विकेट निकाला था एंड बाकी ओवर्स भी काफी डिसिप्लिन से डाले थे। यहाँ से मेरे लास्ट पिक होंगे ब्यूरन हेंड्रिक्स, पहली बॉलिंग में तो डेफिनेटली टीम में रहेंगे। उसके अलावा आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे कंसिडर करने के लिए। एंडैंडवा जो लास्ट गेम था वापस क्योंकि स्कोर छोटा था उन्हें ज़्यादा मौका नहीं मिला था, बट सेकंड बॉलिंग में आना आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे एम नाबे वापस एक ठीक ठाक पिक है, फर्स्ट बॉलिंग में आप कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। ऐसे टाइप का गेम है जहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है, तो मल्टीपल टीम्स बिल्कुल बनाइएगा इस गेम में। एम्पोंगवाना की हमने ऑलरेडी बात कर ली थी। उसके अलावा जो जीएल ऑप्शन है वो हम डिस्कस करेंगे आगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे आप चलो captain and vice captain section की तरफ, तो आपको दिख रहे हैं Wiaan Mulder and Bjorn Fortuin. I think safety के हिसाब से एंड क्योंकि दोनों की बैट से भी वैल्यू ठीक ठाक है, मैं उन दोनों के साथ ही जाऊंगा। बट अगर जॉर्ज लिंडा सेकंड बॉलिंग करते हैं तो मे बी फोर्टेन के साथ उन्हें मैं इंटरचेंज करूँ। तो अभी के लिए यही रहेगा प्लान। उसके अलावा अगर कुछ चेंजेस होंगे तो मैं आपको बताऊंगा ऑन टेलीग्राम @fantasycricpro, तो वहां जुड़ना मत भूलिएगा। अब चलते हैं जीएल ऑप्शंस की तरफ। और जीएल ऑप्शंस के पहले remember to sign up on MyMaster11, कुछ एक्सक्लूसिव ऑफर्स चल रहे हैं सिर्फ FCP यूजर्स के लिए। So remember to sign up with the code in the description and 20% real cash on first deposit. ज़्यादा ऐप से ऑफर, ऐसा ऑफर स्पेशली इतने हाई परसेंट पे नहीं देते, तो इंश्योर कि आप इसका पूरा फ़ायदा उठाएं। एंड ओल्ड यूजर्स के लिए जो आईफोन का ऑफर है वो भी आपके स्क्रीन पे है। अब जीएल ऑप्शंस की बात करें तो इस गेम में एडवर्ड मूर एक हाई सिलेक्ट ड्रॉपलेस बॉम्ब है। हमको पता है कि जो सामने वाली टीम की बॉलिंग है काफ़ी स्ट्रांग है, तो वो हिसाब से वो जल्दी आउट हो सकते हैं इस सिनेरियो में।
उसके अलावा Kyle Simmons bowling second already discuss कर चुका हूँ क्यों बैटिंग फर्स्ट में कुछ फिनिशिंग ऑर्डर में रन्स बना सकते हैं, प्लस लेफ्ट आर्म स्पिन यहाँ पे सेकंड बॉलिंग में बहुत इफेक्टिव रहा है। Mpongwana bowling first, some pace bowling, साथ साथ में hitting down the order in the second innings. GL captaincy vice captaincy pick ज्यादातर जो बेस टीम के पिक्स है उन्हीं से है। Beuran Hendricks and Nandre Burger bowling first, bowling second George Linde and Kyle Simmons, and suitable in both मेरे हिसाब से वियान मुल्डर एंड बजॉन फोर्टेन। तो ये रहे मेरे आज के पिक्स। आई थिंक फॉर्म के हिसाब से ही हैं ये पिक्स। उसके अलावा अगर कुछ चेंजेस होते हैं इन द स्क्वाड या कुछ फाइनल चेंजेस होते हैं तो वो हम डिस्कस करेंगे ऑन टेलीग्राम। Exchange22 पे गेम अब तक लाइव नहीं हुआ है, बट अगर कल लाइव हो जाता है एंड मुझे कुछ पिक्स वहाँ से वर्दी लगते हैं तो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा on Telegram. Remember to sign up on Exchange22, rupees fifty real cash आपको मिल जाएगा by signing up with our refer code FCP. So don't miss out on signing up there and remember to make best use of the offers, क्योंकि आपको पता है कि GST आ जाए ऑन फैंटेसी, उससे पहले जो भी आपको ऑफर्स मिल रहे हैं उनका बेस्ट उपयोग करेगा, स्पेशली रियल कैश वाले ऑफर्स, क्योंकि बाद में क्योंकि इन ऐप्स को आपका जीएसटी कवर करना पड़ेगा तो वही हिसाब से रियल कैश वाले ऑफर्स नहीं आएंगे। एंड अगर आपने हमारा लीग ज्वाइनिंग स्ट्रैटेजी वाला वीडियो नहीं देखा तो ऑलरेडी अपलोडेड है हमारे चैनल पे, टू ऑप्टिमाइज कि कैसे आप लीग ज्वाइन कर सकते हो, वो वीडियो ज़रूर जाके देखिएगा। एंड जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.